नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आज आप सभी का हमारे दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल के आज के इस नए वीडियो में। मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों के लिए क्लास सिक्स की NCERT History का Chapter 5 लेकर के आया हूं। और आज के इस चैप्टर से हमको पूरे पंद्रह क्वेश्चंस मिलते हैं जो कि आपके UPSC civil service exam IAS की तैयारी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चंस प्राचीन भारत के इतिहास से हैं और इससे पहले हमने अभी तक क्लास सिक्स की चैप्टर वन, टू, थ्री और फोर के Videos को ला चुके हैं, जिनमें हमने इसी प्रकार से क्वेश्चंस को डिस्कस किया था। और शाम को सात बजे पर डे एक चैप्टर आप लोगों को मिलता है और इसी प्रकार से डेली मिलेगा। तो अगर आप लोगों के पास नोटिफिकेशन ना भी पहुंचे तो शाम को सात बजे आप लोग एक बार जरूर देख लिया करें। ओके, तो आइए शुरू करते हैं। इस चैप्टर का नाम है क्या बताती हैं हमें किताबें और कब्रें। अर्थात आज के इस चैप्टर में हमको किताबों के विषय में और कब्रों के विषय में हमको जानकारियां प्राप्त होंगी कि प्राचीन काल में जो किताबें थी उनकी क्या महत्वता थी, उनसे हमें क्या कुछ मिलता है, ठीक है, और जो कब्रें थी वो किस प्रकार से की थी और इनसे आजकल हमको क्या कुछ मिलता है। चलिए, सबसे पहला क्वेश्चन दिया है कि वेद संख्या में चार हैं, इनमें सबसे प्राचीन वेद निम्नलिखित में से कौन सा है? Option A Rigveda, option B Samaveda, option C Yajurveda, option D Atharvaveda. आप लोगों से सिर्फ एक ही उम्मीद रहती है कि हमको हमारे आंसर देने से पहले कमेंट बॉक्स में अपना आंसर दे दिया करें। इससे आप लोगों के कॉन्फिडेंस में भी थोड़ी सी वृद्धि होती है, आप लोगों का आत्मविश्वास उच्च होता है। ओके, तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। आप लोग इसे एक टेस्ट समझ के हमको इस वीडियो को देखिएगा। ओके, इससे पहले हमने क्लास सिक्स और सेवन की NCERT History और क्लास एट की NCERT History की भी समरी आप लोगों को बता दी है। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बता दें, इसका आंसर ए बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात ऋग्वेद। इन चारों वेदों की संरचना जब रचना जब हुई थी तो इनमें सबसे पहले ऋग्वेद की रचना की गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं तो क्वेश्चन नंबर दो आप सभी लोगों के सामने है, ऋग्वेद की रचना कितने वर्ष पूर्व हुई थी? ऑप्शन ए लगभग तीन हजार वर्ष पूर्व, ऑप्शन बी लगभग पैंतीस सौ वर्ष पूर्व, ऑप्शन सी लगभग दो हजार पांच सौ वर्ष पूर्व, ऑप्शन डी लगभग चार हजार वर्ष पूर्व। तो जल्दी से इसका आंसर भी हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, आप लोगों के आंसर का इंतजार हम कर रहे हैं। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात ऋग्वेद की रचना आज से लगभग तीन हजार पांच सौ वर्ष पूर्व हुई थी। ओके, चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर, चलिए पहले इसकी व्याख्या को देख लेते हैं, व्याख्या भी दी गई है। ऋग्वेद की रचना लगभग पैंतीस सौ वर्ष पूर्व हुई थी। इसमें एक हजार से अधिक प्रार्थनाएं हैं जिन्हें सूक्त कहा गया है। इसमें जो एक हजार से अधिक प्रार्थनाएं इनको क्या कहा गया है? इनको कहा गया है सूक्त। ठीक है, अब सूक्त का मतलब होता है अच्छी तरह से बोला गया। ये सूक्त विभिन्न देवी देवताओं की स्तुति में रचे गए। इनमें तीन देवता मुख्य प्रमुख बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, अग्नि, इंद्र और सोम। अग्नि आग के देवता, इंद्र युद्ध के देवता और सोम जिनको बृहस्पति वनस्पति के अधिपति कहा गया है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर थ्री को। तीसरा क्वेश्चन दिया जा रहा है कि ऋग्वेद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन दिया जा रहा है ऋग्वेद में सभी सूक्तों की रचना पुरुषों द्वारा की गई। दूसरा कथन दिया जा रहा है ऋग्वेद की भाषा प्रक संस्कृत या वैदिक संस्कृत कहलाती है। इसके बाद में तीसरा दिया जा रहा है कि ऋग्वेद का उच्चारण और श्रवण किया जाता था, ना कि इन्हें पढ़ा जाता था। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा से कथन सही है हैं? तो जल्दी से हमको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। आपको इस, इसका आंसर कुछ इस प्रकार से देना है, जैसे कि तीसरा का अगर पहला सही अर्थात केवल एक आंसर सही है, केवल पहला कथन सही है तो ए अर्थात केवल एक, या फिर पहला और दूसरा सही है तो बी अर्थात केवल एक और दो। ऑप्शन सी में दिया जा रहा है केवल दूसरा और तीसरा अर्थात ये और ये। ऑप्शन डी में ये तीनों सही है। तो जल्दी से हमको इसका आंसर दीजिएगा कि तीसरे का ए बी सी डी कौन सा कथन सही है। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका आंसर सी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात दूसरा और तीसरा बिल्कुल सही है और पहला कथन गलत है। अब इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं। व्याख्या में दिया जा रहा है कि वैदिक प्रार्थनाओं की रचना ऋषियों द्वारा की गई थी। जो वैदिक काल में जो प्रार्थनाएं ही थी इनकी रचना की गई थी ऋषियों के द्वारा, ठीक है। आचार्य विद्यार्थियों को इन्हें अक्षरों, शब्दों और वाक्यों में बांटकर सस्वर पाठ कंठस्थ करवाते थे, अर्थात याद करवाते थे, ठीक है। अधिकांश सूक्तों के रचयिता सीखने और सिखाने वाले पुरुष थे। कुछ प्रार्थनाओं की रचना महिलाओं ने भी की थी। देखिएगा अधिकांश सूक्तों की रचना पुरुषों ने की थी और कुछ ऐसी प्रार्थनाएं थी जिनकी रचना महिलाओं ने भी की थी। इसके बाद में दूसरा पॉइंट दिया जा रहा है कि ऋग्वेद की भाषा प्राकृत संस्कृत या फिर वैदिक संस्कृत कहलाती है। यह संस्कृत वर्तमान में स्कूलों में पढ़ाई जाने वाली संस्कृत से थोड़ी भिन्न है, ठीक है। ये थोड़ी सी कठिन थी और आजकल जो हम स्कूलों में संस्कृत को पढ़ते हैं ये थोड़ी सी सरल है। इसके बाद में तीसरा पॉइंट दिया जा रहा है कि ऋग्वेद का उच्चारण और श्रवण किया जाता है, किया जाता था, ना कि इन्हें पढ़ा जाता था। देखिए जो ऋग्वेद था इसका पहले उच्चारण किया जाता था और श्रवण किया जाता था, अर्थात सुना जाता था और इसको बांचा जाता था, ठीक है। रचना के कई सदियों बाद इसे पहली बार लिखा गया था। इसे छापने का काम तो आज से लगभग 200 वर्ष पूर्व ही हुआ है, ठीक है। और इसके बाद में हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। ये थोड़ा सा मैचिंग वाला क्वेश्चन है, अर्थात थोड़ा सा ट्रिपिकल है, कठिन है, तो इसको हम आपको डायरेक्टली बता देंगे। क्वेश्चन नंबर चार दिया जा रहा है कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिएगा। सूची एक में भाषा दी गई है और सूची दो में भाषा परिवार दिए गए हैं, ठीक है। तो आइए इसको भी देख लेते हैं। इसका आंसर डायरेक्टली दिया गया है। ए का फोर है, अर्थात संस्कृत भाषा भारोपीय अर्थात भारत और यूरोप भाषा परिवार का, ये भाषा परिवार का हिस्सा है। इसके बाद में बी का तीन है, अर्थात उत्तर पूर्वी पूर्वोत्तर क्षेत्र की भाषा जो है ये होगी जाकर के तिब्बत बर्मा भाषा परिवार का हिस्सा, ठीक है। और इसके बाद में मलयालम जो कि सी है ये होगा जाकर के द्रविड़ भाषा परिवार का। इसके बाद में एक ही बचता है जो कि मध्य भाषा के, मध्य भारत की भाषा, ये है ऑस्ट्रो एशियाई भाषा परिवार का हिस्सा, ठीक है। तो ये आप लोग समझ लीजिएगा। इसकी व्याख्या को भी दिया गया है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसकी व्याख्या को भी समझिएगा। दिया जा रहा है कि संस्कृत भाषा भारोपीय भाषा परिवार का हिस्सा है। भारत की कई भाषाएं जैसे कि असमिया, गुजराती, हिंदी, कश्मीरी और सिंधी एशिया भाषाएं हैं, जैसे फारसी तथा यूरोप की बहुत सी भाषाएं जैसे अंग्रेजी, फारसी, जर्मन, यूनानी, इतालवी, स्पेनिश आदि इन परिवार से जुड़ी हुई हैं, इस परिवार से जुड़ी हुई हैं। इन्हें एक भाषा परिवार इसलिए कहा जाता है क्योंकि आरंभ में उनमें कई शब्द एक जैसे थे। उदाहरण के लिए मातृ, जिसका जो कि संस्कृत में है, इसके बाद माँ जो कि हिंदी में है, और इसको बदल करके इंग्लिश में अगर देखेंगे तो मदर। ये तीनों भाषाएं एक ही शब्द से जुड़ी हुई हैं, अर्थात मातृ, माँ और मदर, ठीक है। ये तीनों माँ से हैं और ये अंग्रेजी है, ये है हिंदी और ये है संस्कृत, तो इसलिए इन सभी को एक ही परिवार की भाषाएं कहा गया है, ठीक है। अब इसके विषय में एक पॉइंट भी दिया जा रहा है। भारतीय उपमहाद्वीप में दूसरे भाषा परिवार की भाषाएं भी बोली जाती हैं। पूर्वोत्तर प्रदेशों में तिब्बत बर्मा परिवार की भाषा बोली जाती है। तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम भाषाएं द्रविड़ भाषा परिवार, द्रविड़ परिवार की भाषाएं हैं, जबकि झारखंड और मध्य भारत के कई हिस्सों में बोली जाने वाली भाषाएं ऑस्ट्रो एशियाटिक परिवार से जुड़ी हैं। अब इसी प्रकार से हम हर क्वेश्चन की व्याख्या को आप लोगों को बताएंगे। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव आप लोगों के सामने है। ऋग्वेद में निम्नलिखित में से किन नदियों का उल्लेख सबसे कम हुआ है? ऑप्शन पहला कथन दिया जा रहा है कि सरस्वती दूसरी है नदी, सिंध तीसरी है गंगा, चौथी है यमुना और पांचवी है ब्यास नदी। इनमें से ऐसी कौन सी नदियां हैं जिनका ऋग्वेद में सबसे कम उल्लेख हुआ है? यहाँ पर दिया जा रहा है कि नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके उत्तर करके सही उत्तर को चुनिएगा। ऑप्शन ए, एक और दो, अर्थात ऋग्वेद में संस्कृत और सिंध, सिंधु नदी का उपयोग जो उल्लेख है ये बहुत ही कम हुआ है। या फिर ऑप्शन बी अर्थात केवल एक, दो और पांच, अर्थात एक, दो और पांच, इन तीनों नदियों का उल्लेख संस्कृत जो ऋग्वेद में सबसे कम हुआ है। या फिर सी तीन और चार अर्थात गंगा और यमुना, या फिर डी एक, दो, तीन, चार, पांच, अर्थात इन सभी नदियों का उल्लेख ऋग्वेद में बहुत ही कम हुआ है। तो इसका आंसर जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। पांचवें का ए सही है या फिर बी सही है या फिर सी सही है या फिर डी सही है। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, तीसरी गंगा और यमुना, ये दो नदियां ऐसी हैं जिनका उल्लेख ऋग्वेद में सबसे कम हुआ है, ठीक है। अब इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं। व्याख्या बहुत ही कम दी गई है। ऋग्वेद में सरस्वती, सिंधु और उसकी सहायक नदियों जो कि ब्यास है, सतलज है वह अन्य है, ठीक है, रावी, सतलज, ब्यासी है, तो ये नदियों का वर्णन कई बार हुआ है, परंतु गंगा और यमुना का उल्लेख एक बार हुआ है। ऋग्वेद में सर्वाधिक वर्णित नदी सिंधु है, जो ऋग्वेद में सबसे ज्यादा वर्णन किया गया है जिस नदी का, वो है सिंधु, ठीक है, और तथा सर्वाधिक पवित्र नदी को सरस्वती माना गया है। चलिए अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स को, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऋग्वैदिक युद्धों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए, इस काल में मवेशियों के द्वारा युद्ध लड़े जाते थे। ऑप्शन बी, लड़ाइयां जमीन के लिए भी लड़ी जाती थीं। ऑप्शन सी, युद्ध में जीता गया धन केवल सरदारों और पुरोहितों में बांटा जाता था। ऑप्शन डी, इस काल में युद्धों के लिए कोई स्थान से, कोई स्थायी सेना नहीं होती थी। तो जल्दी से हमको बताइएगा कि बताइएगा कि ऋग्वैदिक युद्धों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। ये चार कथन दिए गए हैं, इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? चलिए अब इसका आंसर हम आप लोगों को देते हैं। इसका जो कथन सी है, अर्थात युद्धों में जीता गया धन केवल सरदार और पुरोहितों में बांटा जाता था, ये कथन गलत है। बाकी के जो तीन कथन है, इस काल में मवेशियों के लिए युद्ध लड़ा जाता था और लड़ाइयों में जो जमीन के लिए भी लड़ाई जाती, लड़ी जाती थी, और इस काल में युद्धों के लिए कई सेना, जो कोई सेना थी वो नहीं रखी जाती थी, ठीक है। तो ये तीनों सही हैं, बाकी जो इसका धन वाला है ये गलत है, ठीक है। अब इसकी व्याख्या को भी देख लीजिएगा। युद्ध में जीते गए धन का कुछ भाग सरदार रख लेते थे तथा कुछ हिस्सा पुरोहितों को दे दिया जाता था। शेष धन आम लोगों में बांटा जाता था। कुछ धन यज्ञ के लिए भी प्रयुक्त होता था। यज्ञ की आग में घी, अनाज और कभी-कभी जानवरों की आहुति भी दी जाती थी। बड़ी ही गलत बात थी कि जानवरों की भी आहुति दी जाती थी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन से, कौन सा या फिर से शब्द जिनका शब्द अर्थात नाम, ठीक है, ऋग्वेद ऋग्वेद में मिलता या फिर मिलते हैं। पहला है नाम पुरु जन या फिर विष, ठीक है, दूसरा है भरत जन या फिर विष, तीसरा है यदुजन या फिर विष। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। ऑप्शन ए सही, अर्थात केवल ये वाला इसका मिलता है, अर्थात या फिर या फिर नीचे के कूट का प्रयोग करके आपको आंसर देना है इनका, ठीक है। तो ऑप्शन ए अर्थात केवल इसका मिलता है, ऑप्शन बी केवल दो और तीन भारत भरत जन या फिर विष और यदुजन या फिर विष इसका मिलता है, या फिर सी सही या फिर डी सही है। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका आंसर डी बिल्कुल सही है, इन तीनों नामों का ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, पुरुजन या फिर विष या फिर भर, भरत जन या विष, यदुजन या विष, इन तीनों नामों, इन तीनों शब्दों का उल्लेख हमको जो तो ऋग्वेद में मिलता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसकी व्याख्या को देखते हैं। दिया जा रहा है कि ऋग्वैदिक काल में जनता या पूरे समुदाय के लिए दो शब्दों जन और विष का प्रयोग होता था। वैश्य शब्द विष विष से ही निकला है, जो वैश्य शब्द है ये, ठीक है, वैश्य ये विष से निकला है। ऋग्वेद में विष को और जनों के नाम मिलते हैं, इसलिए हमें पुरुजन या विष और भरतजन या विष जैसे कई उल्लेख मिलते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट को। ये सारे ही क्वेश्चन बहुत ही डिफिकल्ट हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। मैंने जो तो क्वेश्चनों को बड़ा करके रख लिया है जिससे कि कम क्वेश्चन हो और वीडियो जल्दी से छोटा वीडियो बने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट दिया जा रहा है कि ऋग्वैदिक काल में काम के आधार पर वर्गीकृत दो समूहों पुरोहितों व राजा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन दिया जा रहा है, पुरोहित जिन्हें कभी-कभी ब्राह्मण कहा जाता था, तरह-तरह के यज्ञ और अनुष्ठान करते थे। दूसरा दिया जा रहा है कि राजा महलों में रहते थे और शासन के लिए कर वसूल करते थे। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही है? उपयुक्त कथनों में से कौन से कथन सही है? के ऑप्शन ए अर्थात केवल ये वाला सही, केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो सही, ऑप्शन सी एक और दो दोनों सही, ऑप्शन डी ना तो ये वाला सही है और ना तो ये वाला सही है। चलिए जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। आपसे सिर्फ एक ही उम्मीद रहती है कि हमारे आंसर देने से पहले आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर को दिया करें। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। ठीक है, केवल ये वाला सही, जो पुरोहित थे उन्हें कभी-कभी ब्राह्मण कहा जाता था और तरह-तरह के यज्ञ अनुष्ठान ये ब्राह्मण लोग किया करते थे। ठीक है, इसके बाद में जो दूसरा वाला ऑप्शन दिया है कि राजा महलों में रहते थे और शासन के लिए कर वसूलते थे। ठीक है, तो ये वाला ऑप्शन गलत है, इसकी व्याख्या भी दी जा रही है, इसको समझिएगा। पुरोहितों को कभी-कभी ब्राह्मण कहा जाता था, ये यज्ञ और अनुष्ठान करते थे। ऋग्वैदिक काल में राजा ना तो बड़ी राजधानियों और महलों में रहते थे, ना इनके पास सेना थी और ना ही यह कर वसूलते थे। यही नहीं, राजा की मृत्यु के बाद उनका बेटा अपने आप शासक नहीं बन जाता था, क्योंकि राजा एक प्रकार का सरदार था, उसकी उसकी शक्तियां सीमित थीं। आभास होता था कि कबीले की आम सभा जो कि समिति कहलाती थी अपने राजा को चुनती थी। ठीक है, इसके बाद में देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। इसका आंसर आप लोगों ने देख लिया है, तो चलिए इसका आंसर आप लोगों के सामने है। आर्य लोग अपने विरोधियों को निम्नलिखित विकल्पों में से क्या कहते थे? ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात दस्यु कहते थे। जो आर्य लोग थे ये अपने विरोधियों को दस्यु कह करके बुलाते थे और इसकी यहाँ पर व्याख्या भी दी गई है। आर्य लोग अपने विरोधियों को दास या फिर दस्यु कहते थे। दस्यु वे लोग थे जो यज्ञ नहीं करते थे और शायद दूसरी भाषाएं बोलते थे। बाद में समय के बाद के समय में दास, स्त्रीलिंग दासी शब्द का मतलब गुलाम हो गया। उन्हें उनके मालिक की संपत्ति माना जाता था। जो काम मालिक चाहते थे उन्हें वह सब करना पड़ता था। ठीक है, चलिए अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर टेन को। पांच क्वेश्चन और रह गए हैं इसके बाद में, तो उन सभी को देखते हैं।
दसवां क्वेश्चन दिया जा रहा है कि जिस युग में उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिम में ऋग्वेद ऋग्वेद की रचना हो रही थी, उसी समय कुछ अन्य जगहों पर महापाषाणिक कब्रें बनाने की प्रथा का विकास हो रहा था। महापाषाणिक कब्रों की प्रथा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन दिया जा रहा है कि यह प्रथा केवल दक्कन और दक्षिण भारत में प्रचलित थी। दूसरा कथन दिया जा रहा है कि कुछ महापाषाण जमीन में भीतर, जमीन के भीतर भी होते हैं, कुछ जमीन के ऊपर ही दिख जाते हैं। तो इनमें से कौन सा कथन सही है जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ऑप्शन ए अर्थात केवल ए सही है, ऑप्शन बी अर्थात केवल दूसरा सही, ऑप्शन सी अर्थात केवल एक और दो ये दोनों सही हैं, ऑप्शन डी अर्थात ना तो एक सही है और ना ही दूसरा सही है। इन दोनों में कौन सा ऑप्शन सही है जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात कुछ महापाषाण जमीन के भीतर होते हैं, कुछ जमीन के ऊपर दिख जाते हैं, ये वाला सही है। और ये जो कथन दिया गया है कि यह प्रथा केवल दक्कन और दक्षिण भारत में प्रचलित थी, ये वाला गलत है। अब इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं। व्याख्या में काफी लंबी व्याख्या है, इसको भी देखते हैं। कब्र बनाने के लिए बड़े-बड़े पत्थरों का प्रयोग ही महापाषाण अर्थात महा बड़ा पाषाण अर्थात पत्थर, बड़ा पत्थर कहलाता, कहलाया। ये शिलाखंड दफन करने की जगह पर लोगों द्वारा बड़े अच्छे ढंग से लगाए जाते थे। अर्थात जब कोई व्यक्ति मर जाता था, उसको दफन किया जाता था, तो दफन करते समय उस जगह पर कुछ शिलाखंड लगाए जाते थे जो कि बड़े-बड़े होते थे, उनको महापाषाण कहा जाता था। ठीक है, इसके दो पॉइंट भी दिए जा रहे हैं। महापाषाण कब्रें बनाने की प्रथा लगभग आज से 3000 वर्ष पूर्व शुरू हुई। यह प्रथा, यह प्रथा दक्कन, दक्षिण भारत, पूर्व, उत्तर पूर्वी भारत और कश्मीर में प्रचलित थी। ठीक है, दूसरा पॉइंट दिया जा रहा है कि कुछ महापाषाणी जमीन के, कुछ महापाषाण जमीन के ऊपर ही दिख जाते थे, कुछ महापाषाण जमीन के भीतर भी होते थे, होते हैं। ठीक है, और कुछ ऊपर भी दिख जाते हैं। इस तरह के महापाषाणी कब्रों को ताबूत, समाधान, शिष्ट, ठीक है, कहा जाता है। ठीक है, अब आइए देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 11 को, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा या फिर से चिन्ह जमीन के भीतर महापाषाणी कब्रों को दर्शाते हैं? ऑप्शन ए अर्थात पहला कथन, पहला दिया गोलाकार सजाए हुए पत्थर, दूसरा अकेला खड़ा हुआ पत्थर, तीसरा पत्थरों के बड़े चबूतरे। तो इसमें से कौन सा कथन सही है, कौन सा ये जो ऑप्शन दिया जा रहा है ये सही है? नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर को चुनिएगा। केवल एक, ऑप्शन ए में दिया है केवल एक, ऑप्शन बी में केवल एक और दो, ऑप्शन सी में दिया जा रहा है कि केवल तीन, अर्थात ये ऑप्शन डी है कि एक दो तीन ये तीनों सही दिए गए हैं। ठीक है, तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में बताइए कि 11 का ए होगा या बी होगा या सी होगा या फिर डी होगा।
चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, अर्थात गोलाकार सजाए हुए पत्थर और अकेला खड़ा हुआ पत्थर, ये ऐसे दो चिन्ह हैं, ठीक है, ये ऐसे दो चिन्ह हैं जो कि जमीन के भीतर महापाषाणिक कब्रों को दर्शाते हैं, ठीक है। अब इसकी व्याख्या को देखते हैं, अगर है नहीं है, ठीक है। तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को। सभी महापाषाणिक कब्रों में कुछ समानताएं हैं। समानता मृतकों को खास किस्म के मिट्टी के बर्तनों के साथ दफनाया जाता था। इन्हें बर्तनों को इन्हें बर्तनों को निम्नलिखित जो इन्हें जो बर्तन है निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता था, अर्थात जो बर्तन इनके साथ में दफनाए जाते थे उनको किस नाम से जाना जाता था। ऑप्शन ए अर्थात काले लाल मिट्टी के बर्तन, ऑप्शन बी हरे नीले मिट्टी के बर्तन, ऑप्शन सी अर्थात सुनहरे मिट्टी के बर्तन, ऑप्शन डी भूरे चित्रित मिट्टी के बर्तन। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है जल्दी से हमको बताइएगा कमेंट बॉक्स में। बारह का ए सही है या फिर बारह का बी सही है, फिर बारह का सी सही है या फिर बारह का डी सही है। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका बारह का ए वाला सही है, अर्थात काले लाल मिट्टी के बर्तन, ठीक है। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन को, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन दिया जा रहा है कि महापाषाणिक कब्रों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है। ऑप्शन ए, महापाषाणिक कब्रों से प्राप्त चीजें दफनाए गए लोगों की सामाजिक स्थिति में भिन्नता को दर्शाती है। ऑप्शन बी, कुछ महापाषाणिक कब्रों से एक एक ही परिवार के कई लोगों के कंकाल मिले हैं। ऑप्शन सी, कब्रों पर गोलाकार चट्टानें या खड़ी चट्टानें रख करके चिन्ह बनाए जाते थे ताकि लोग आवश्यकता अनुसार शवों को दफनाए दफनाने दोबारा आ सकें। या फिर ऑप्शन डी, कब्रों में दोबारा जाने के लिए एक रास्ता होता था जिसे डेथ होल के नाम से जाना जाता था। तो इसका जो कौन सा ऑप्शन गलत है, अर्थात ये जो चार कथन दिए जा रहे हैं इनमें से कौन सा कथन गलत है, ठीक है, ये जो कथन दिए वो आपको जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए इसका आंसर हम आपको दे देते हैं। इसका ऑप्शन डी ये वाला गलत है कथन जो ये दिया जा रहा है, ठीक है। अब इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं। व्याख्या बड़ी ही लंबी है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ब्रह्मगिरी में एक व्यक्ति की कब्र में तेरह सोने के मनके और शंख पाए गए, जबकि दूसरे कंकाल के पास सिर्फ कुछ मिट्टी के बर्तन ही पाए गए, जो उस व्यक्ति की सामाजिक स्थिति की भिन्नता को दर्शाता है। कुछ कब्रों में एक ही परिवार के लोगों को एक साथ इस, एक साथ ही स्थान पर एक साथ एक ही स्थान पर अलग-अलग समय दफनाया गया दफनाया गया था। बाद में मरने वाले लोगों को परिवार के सदस्य की पहले से बनी कब्रों में लाकर के दफनाया जाता था। कब्रों को पहचानने के लिए उस पर उस पर गोलाकार या खड़े गोलाकार या खड़े पत्थर के चिन्ह बनाए जाते थे। कब्र के अंदर प्रवेश करने के लिए एक बड़ा रास्ता जिसको बड़ा सुराख बड़ा रास्ता होता था जिसको बड़ा सुराख बड़ा सुराख होता था जिसे पोर्ट होल कहते थे, इसे डेथ होल नहीं कहते थे, पोर्ट पोर्ट होल कहा जाता था। ठीक है, चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14 को, जिसकी व्याख्या और आंसर आप सभी लोगों के सामने। इनाम गांव एक आरंभिक गांव था जहां 3600 से 2700 वर्ष पूर्व लोग रहते थे। इनाम गांव निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन ए भीमा नदी, ऑप्शन बी घोड़, option C Sina, option D Nira. तो इसका आंसर है बी, अर्थात घोड़। ठीक है, तो घोड़ नदी एक ऐसी है जिसके किनारे ये इनाम गांव के इनाम गांव के आरंभिक गांव, ठीक है, इनाम गांव एक आरंभिक गांव है जो कि जहां पर 3600 से 2700 वर्ष पूर्व लोग रहते थे। इनाम गांव घोड़ नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, अब इसकी व्याख्या यहाँ पर दी जा रही है कि इनाम गांव भीमा की सहायक नदी है जो कि घोड़ के किनारे एक जगह है। इस जगह पर 3600 से 2700 वर्ष पूर्व लोग रहते थे। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15 को। चरक संहिता निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑप्शन ए खगोल, ऑप्शन बी व्याकरण, ऑप्शन सी चिकित्सा, ऑप्शन डी गणित। ठीक है, तो इसका आंसर जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही सरल क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है, चरक संहिता चिकित्सा से संबंधित है। इसकी व्याख्या भी व्याख्या भी दी गई है। आज से लगभग 2000 वर्ष पूर्व चरक नाम के एक प्रसिद्ध वैद्य हुए थे। उन्होंने चिकित्सा शास्त्र पर चरक संहिता नाम की किताब लिखी। वे कहते थे कि मनुष्य के शरीर में 360 हड्डियां होती हैं, जो आधुनिक शरीर रचना विज्ञान की 206 हड्डियों के से काफी ज्यादा हैं। संभवतः चरक ने अपनी गिनती में दांत, हड्डियों के जोड़ और कार्टिलेज को जोड़ जोड़कर यह संख्या बताई होगी। ठीक है, तो क्या है कि हमारे यहाँ पर जो पहले के लोग थे, ठीक है, उन्होंने जो आज की जो हमारे वैज्ञानिक एवं प्रौद्योगिकी है, ये जो निकाल के, के गणित देती है, जो अपना आंकड़ा देती है, उसके जो हमारे पूर्वजों ने दे दिए हैं आंकड़े, उससे बिल्कुल मिलते जुलते हैं। ठीक है, तो हमारे आज की इस वीडियो में इतने ही प्रश्न थे। अगर आप लोगों ने आज क्वेश्चंस के आंसर दिए हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, और लगभग देखते हैं तो लोग अब आंसर बहुत ही ज़्यादा देने लगे हैं। आप लोगों से एक ही उम्मीद रहती है कि हमारे Videos को शेयर जरूर कर दिया करें। हमारे इस दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल पर UPSC civil service exam IAS की तैयारी स्टार्टिंग से कराई जा रही है, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा, Videos को देखें और अपनी तैयारी को सरल बनाएं। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।